प्रोड़क्त है वह है डाबर गुलाब बारी प्रीमियम रोज वॉटर डेली ग्लो और इसके पीछे जो डेटेल लिखे हुए है वह है डाबर गुलाब बारी प्रीमियम रोज वॉटर इंग्रीडियेंट्स एक्वा फ्रेग्रेंस रू गुलाब रोज ओयल प्रोपिलीन ग्लाइकॉल फैनोग्जी एथेनॉल ट्राइथलीन ग्लाइकॉल सोडिय बेंजोएट पर इम एड्रेस ऑफ मैनुफेक्ट्टर यूनिट रीड़ फर्स तू कारेक्टर्स ऑफ बैच कोडिंग एंड सी बिलू तो यह सारे डिटेल इसमें लिखे हुए है कॉस्ट इसकी है मर्पी है 45 रूपीज 120 एमल की यह इसकी क्वांटिटी है और डाबर का है इसका और यह एक इंडियन प्रोड़क्ट है तो यह था तो जैसा कि मैंने आपने वीडियो का टाइटल देखा होगा कि मैंने इसमें आप लिए प्लान किया है कि मैं आपको टैन यूजेज बताऊंगी इसके और मेरे पास इसके टैन से ज्यादा यूजेज है आइंग 14- 15 यूजेज हैं बट मैंने टाइटल रखा है टॉप 10 तो टॉप 10 तो हाई है उसके लावा भी आपको इसके और यूजेज पता चलेंगे तो यह है डावर गुलाब बारी आप किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं बट मेरे पास यह है तो मैंने इसको आपको दिखाया तो इस जब स्किन पर अप्लाए होता है तो स्किन का पीच लेवल कीख होता है तो इससे जो है स्किन में जो मौस्टराइजिंग है वो बनी रहती है तो यह सबसे पहले आपको एक अच्छा मौस्टराइजर का काम करता है सेकेंड जो है वो है फेशियल मिस्ट इसको आप यूज कर सकते हैं फेशियल मिस्ट की तरह आप इसको एक स्प्रे बटल में भर लीजिए और उसके बाद में आप उसको फेश पे स्प्रे कर लीजिए तो यह एक फेशियल मिस्ट की तरह काम करेगा जो आपके फेश को एक क प्रॉब्लम है वो नहीं होगी थार्ड जो है आप इससे फ्लेवर टी बना सकते हैं और लेकिन जो भी गुलाब बारी आप लीजेगा वो देख लीजेगा कि इड़िबल है कि नहीं वैसे इसको इंटेक में कोई दिक्कत नहीं होती है इंटेक के लिए यह सही होता है तो आप जो भी गुलाब बारी लीजेगा वह इड़िबल है कि नहीं वैसे इड़िबल होती है तो तो नेक्स जो है इसका यूज वह है ऐस टोनर तो के लिए आपको करना क्या है एक कॉटन लीजे कॉटन में इसको डिप करिये और डिप करने के बाद उस चॉटन से आप जो है cleanser use करने के बाद ऐसा toner इसको apply कर सकते हैं six जो use है इसका क्योंकि यह antiseptic properties के अंदर होती है तो antiseptic properties होती है इसलिए आपको अगर rashes हो गए है cuts हो गए है burn हो गए है छोटे मोटे जो होते रहते हैं तो आप उन cuts पे भी या rashes पे भी इसको apply कर सकते हैं तो इसकी antiseptic property है तो उसकी healing के लिए यह काम करेगी next जो है 7th use वो है anti aging effect तो जो wrinkles होते हैं fine lines आपके चेहरे पर आ रही है बाकि age से जो आ रही है वो तो कोई बात नहीं है वो तो आएगी जैसे होता है naturally जो aging symptoms है वो आएंगे लेकिन अगर early aging symptoms आ रहे हैं तो उसके लिए आप इसको अगर यूज करेंगे तो अराम से आपके वो wrinkles वाली जो problem है anti aging क्योंकि इसमें effect होता है तो वो काम करेगा एस जो है कि यह anti anxiety और anti depression के लिए काम करता है तो क्योंकि anxiety और depression जो है इसलिए इससे effectiveness है क्योंकि यह जो है इसमें इस तरह के agents पार जाते हैं anti anxiety और anti depression हो और इसकी वजह से इसकी जो smell होती है इसको आप यूज करेंगे तो इसकी smell से वो जो आपकी anxiety है या depression है वो सही होगा आपका mood सही होगा तो यह एक relax आपको करने के लिए बहुत अच्छा काम करेगा ninth जो इसका काम है वो है अगर आपके skin में redness आ रही है गर्मी की वजह से या किसी और वजह से तो वो redness जो है वो इससे सही हो जाएगी अगर आप इसको regular apply करेंगे तो skin की redness खतम हो जाएगी tenth जो है इसका वो है सिरदर्द आप कहेंगे सिरदर्द हाँ सिरदर्द में इसलिए काम करता है यह क्योंकि इसकी एक therapy होती है aroma therapy जिससे अलग-अलग तरह की जो महक होती है उनसे अलग-अलग चीजों का इलाज किया जाता है तो उसी अरोमाथरपी के अंतरगत जो सरदर्द होता है तो सरदर्द के लिए क्योंकि जैसे depression anxiety यह brain से related है उसी तरह जो headaches होंगे तो वह भी आपके rose water की महक से या rose की महक से आप फूलों से भी ले सकते रोज वाटर से भी ले सकते तो उसकी महत से आपको सरदर्द की जो problem है वो सही होगी 11 जो है वो है आपकी skin को regenerate करता है आपकी skin में जो dead cells है या जो breakouts है उसको यह सही करता है क्योंकि यह antioxidant से भरपूर है इसके antioxidants आपके skin के breakouts को ठीक करेंगे 12 है इसका कि यह एक flavoring की तरह आप इससे काम ले सकते हैं तो जैसे आपको सरवत बनाना है तो शरवत में आप as a flavoring agent आप rose water डाल सकते हैं या आपको माननीजे watermelon का सरवत बना रहा है तो watermelon के शरवत में आप इसको यूज कर सकते हैं आप कोई चिक्की बना रहे हैं या इस तरह की sweet बना रहे हैं तो sweet में भी आप इसको as a flavoring agent यूज कर सकते हैं राइस बना रहे हैं चावल अगर बना रहे हैं पुलाव बना रहे हैं तो आपको इससे रोज का flavoring मिल जाएगी जो 13th यूज इसका है वो भी एक बहुत ही effective और medicinal यूज है वो है ये कि अगर आपकी नाप के अ खाओ हो गया चोटा मोटा जो हो जाता है अकसर तो वह आपको वहां दवा लगाने से सही नहीं होगा या लगाने में दिक्कत हो रही है तो आप इसको apply भी कर सकते हैं प्लस इसकी smell लेने से एक आप cotton पे इसको ले लीजे और इसकी खुश्बु लीजे वैसे ये चीज आप डिरेक्ट रोज से भी कर सकते हैं कि आप गुलाब को सुंगेंगे तो आपके जो इंटर्नल चीजे हैं जैसे आपने देखा होगा राजा महराजा लोग गुलाब की खुश्बु लेते रहते थे तो वह ऐसा नहीं था कि वह एक therapy है उसकी महट जब आपके अंदर जाएगी कि जब भी मेरे नाग के अंदर कई फुंसी हो गई है तो बस यह होता है कि एक गुलाब ले लो और सुंगो तो गुलाब अगर आपके घर नहीं है क्योंकि अब इस समय उतने बाग बगीचे तो होते नहीं है तो आप इसका यूज कर सकते हैं उस महक के लिए नेक्स जो इस का इसलाए जब आप 30 का कर रहा है जब आप स्क्रीन का काव कर रहा है कंप्यूटर पर काम कर रहा है तो उससे जो टाइडिडमिश आथी है यह ज़़ा जिआदा क्गो दिए तो फ।ह क्ष़कानाति है वो जो है जब आप इसको ऑप पिक बना लीजे रिशी को और और उसके बाद में इसको उसमें भिगो के और दोनों आखों पे रख लिजे तो उससे जो है यह अंडर आई के जो डार्क सरकल्स है वो ठीक हो जाएंगे 이에pen जो यूजज़ा इसका वो एक बहुती अच्छा यूज़़ा हैं अगर आपके बहुत fluor हो गया है यानि बाल आपके नीचे से बहुत fluor हो गया है भीत कि्स लगया है तो आपको क्या करना है कि वीघ्रव करने के बाद में जब आप हेर वाष कर लीज़िए अपने बालों को सुखा लीजिए एकदम मतलब पानी उसका खारम हो जाए बिल्कुल एकदम ड्राई भी ना रहे हैं तभी आप इसके जो हेर के टिप्स हैं वो थोड़ा से रोज वाटर में डिप कर दीजिए थोड़ा से रोज वाटर लीजिए बाउल में और उसमें आपने एंड्स जो हैं वो डिप कर दीजिए और थोड़ी देर उसमें डिप करने के बाद में आप उसको ऐसे ही ड्राई होने दीजिए उसको ब्लो ड्राई नहीं करिए तो आपकी जो रफनेस है बाल में बाल के टिप्स में वो चली जाएगी तो यह है 15th यूज और यह एक जो 16th बालो में खिचा हो रहा हो और ड्राई नस लग रही हो तो आप इसका इस ब्लाई अपने साथ रखिए और इसको इसको monthape कर लीजिए वो इस से कम हो जाएगी और बालो में उसके बने बेंगा तो 16 तो इसका मतलब है कि आपके घर में कोई प्राब्लम हो चाहे ना हो लेकि चाहिए तो यह मैंने डाबर गुलाब बरी लिया है जो और हाँ एक और है इसका कि आप इसको फेस पैक को घोलने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं जैसे फेस पैक आप कोई भी अपलाई कर रहे हैं तो अगर पाउडर फेस पैक है तो आप उसको इससे घोल के अब तब अपल तो इसमें थे ही टॉप 10 के लावा मैंने 17 यूज़र आपको गुलाब बारी के बताए गुलाब जल के बताए तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो और यूसफुल लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और मैं इसी तरह के और भी वीडियो आपके साथ शेर करती रहू तो सब्सक्राइब कर लिए जो अब पहले से सब्सक्राइबर है तो थैंक यू फॉर दाट फॉर सब्सक्राइबिंग माई चैनल तो अगले फिर किसी वीडियो मुलाकात होगी तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ट और गुड लख